जंगल का राजा बलबीर सिंह अब बूढ़ा हो चला था। उसमें अब इतनी भी ताकत नहीं बची थी कि अपना भोजन खुद ही तलाश कर सके। और इसीलिए जंगल के जानवर ही बलबीर सिंह के लिए खाना लाया करते थे और रोज के रोज ही बलबीर सिंह को खाना लाकर खिलाते थे। और उसी जंगल में Teen Safed Sher भी रहा करते थे और वो तीनों बहुत ही गरीबी मित्र थे और वो एक ही साथ रहते और एक ही साथ अपना भोजन करते थे। और तभी वो तीनों दोस्त भी बलबीर सिंह के लिए भोजन लेकर जाते हैं। तो बलबीर सिंह उनसे कहता है, अरे भाइयों, तुम्हारा बहुत शुक्रिया, तुम मेरा इतना ख्याल रखते हो, लेकिन मैं तुम्हारी अब कोई मदद भी नहीं कर पाता। कोई बात नहीं महाराज, आप जब जवान थे तो आपने जंगल के जानवरों की बहुत मदद की है और अब हमारा फर्ज बनता है कि हम आपकी सेवा करें। और हमेशा से ऐसा ही चला आ रहा था। और फिर एक बार उनके जंगल में एक बाघ घुस आया। अरे वाह, ये जंगल तो बड़ा ही सुंदर है और ये जंगल का जौन भी राजा होगा वो बड़े मजे में रहता होगा भाई। और कुछ देर बाद बाघ की नजर जंगल के राजा पर पड़ती है और वो देखता है कि कुछ जानवर जंगल के राजा को खाना लाकर देते हैं और बाघ को ये बात हजम नहीं हुई। अरे वाह, ये क्या देख रहा हूं मैं, ये राजा तो पड़े पड़े खा रहा है और सारे जानवर इसको खाना लाकर दे रहे हैं। अगर इस शेर की जगह मैं ले लूं तो मजा ही आ जाएगा। और बाघ ये सोचकर वहां से चला जाता है। रात के समय पर सारे जानवर सो रहे होते हैं और मौका देखकर बलवीर सिंह के पास चला जाता है। और बलवीर सिंह बाघ को देखकर उसके इरादे ठीक नहीं लग रहे थे। अरे बाघ, तुम कौन हो और यहाँ क्या कर रहे हो? ओए बूढ़े, तूने बहुत मजे ले लिए, अब तेरा ऊपर जाने का टाइम आगे लाए। और इतना कहकर बाघ बलबीर सिंह को वहीं मार देता है और बलबीर सिंह को मारकर उसकी खाल को पहन लेता है। ये हुई ना बात, अब देखो मैं सभी जानवर से कैसे काम कराता हूँ और सब मेरे गुलाम बनकर मेरा ही कहना मानेंगे। <laughs> अब मुझे इस जंगल पर राज करने से कोई नहीं रोक सकता। <laughs> और फिर वहीं अगली सुबह एक गाय उसके लिए खाना लेकर आती है और शेर की खाल में खड़ा बाघ मजे ले लेकर मांस को खाता है। और रोज के रोज वो किसी ना किसी जानवर से अपने लिए खाना मंगा कर खाता। और तभी एक दिन सफेद भैंस उसके लिए खाना लेकर जाती है।
और बाघ खूब हंस हंस कर मज़े ले लेकर खा रहा होता है। और तभी वो बाघ उस भैंस से कहता है, अरे सुनो भैंस, ये मैं ताज़ा हिरन का मांस खा खा कर परेशान हो गया हूँ और अब मुझे किसी ताज़ा मोटी भैंस का मांस ला कर दो। और गाय भैंस की बात सुनकर वहां से चलती रखती है और चलते चलते रुककर सोचती है। और सफ़ेद भैंस सोच में ही पड़ जाती है और थोड़ी आगे चलकर उसे भालू मिल जाता है। अरे भैंस, इतनी तेजी में कहाँ जा रही हो, क्या बात है? और तभी वो भैंस राजा के बारे में भालू को सब बताती है तो भालू भी सुनकर परेशान हो जाता है। और इसी तरह शेर की खाल में वो बाघ सारे जानवरों पर अपना हुक्म चलाना शुरू कर देता है। और ये सब देखकर सारे जानवर बड़े ही हैरान और परेशान हो जाते हैं। और जब ये बात उन तीनों सफ़ेद शेरों को पता चलती है तो वो भी बहुत परेशान हो जाते हैं।
अरे भाइयों, महाराज शेर ने ऐसा तो कभी किया ही नहीं। हाँ भाइयों, महाराज शेर का तो कभी ऐसा स्वभाव नहीं था। मुझे तो लगता है कुछ गड़बड़ है। आज रात हमें महाराज के गुफा की निगरानी करनी होगी।
और तभी वो तीनों सफ़ेद शेर बलवीर सिंह की गुफा की निगरानी में रहते हैं।
अरे मैं तो इस बलवीर सिंह की खाल को पहनकर बड़ा ही तंग आ गया हूँ। अब मैं कर भी क्या सकता हूँ? अगर मैंने इस खाल को उतारा तो ये सारे जानवर मुझे मार देंगे।
और फिर तभी बाघ शेर की खाल उतारकर आराम करने लगता है। और तीनों सफ़ेद शेर ये देखकर दंग रह जाते हैं।
अरे भाई, ये मैं क्या देख रहा हूँ? ये क्या बला है? इसका मतलब इसने हमारे महाराज को मार डाला और उनकी खाल को पहनकर हम पर हुक्म चला रहा है।
और तभी वो सफ़ेद शेर चुपके से जाकर शेर की खाल में कांटे डाल देता है और वहां से चुपके से निकल आता है। और सुबह होने पर वो बाघ शेर की खाल पहनकर बाहर आता है और वो बाघ देखता है गुफा के बाहर सारे जानवर बाहर पहले से ही खड़े हैं। और तभी बाघ कुछ बोलने के लिए होता है तो तभी बाघ को वो कांटे जोरों से चुभने लगते हैं।
अरे ये क्या हो रहा है? ये कांटे से क्यों चुभ रहे हैं? अरे मुझे बहुत दर्द हो रहा है।
और कांटे चुभने की वजह से वो बाघ शेर की खाल को निकालकर फेंक देता है और बाघ की हकीकत सामने आ जाती है। और तभी तुरंत उन दोनों शेरों को गुस्सा आ जाता है और वो बाघ को मार डालते हैं। और फिर उस बहरूपिये बाघ से छुटकारा पाकर वो तीनों शेर कुछ जानवरों को अपने पास बुलाते हैं और वो जानवर उन्हीं तीनों को अपना राजा बना लेते हैं।
अरे रुकिए रुकिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और तभी जाइएगा। धन्यवाद।